इस एक स्ट्रुचर्स त्यार होने के बाद जिस तरीका देखने एक दम ऐसी त्यार करना है इसके बाद जो जो पार्ट जहां लगने है कैटलोग को देखके वहाँ पर हम रखेंगे रखिए यह सबसे लंबी वाली स्लाइड एकदम इस साइड में आएगी बड़े वाले प्लाटफर्म वाले साइड और जो डबल स्लाइड है वो यहलो कलर की जो डबल स्लाइड है वो इधर इस लाटफर्म में ऐसे आएगी और सेडियां इधर लगी जाएंगी अब हम एक एक करके सारे पार्ट्स लगाएंगे सबसे पहले हम लंबी वाली स्लाइट लगाएंगे यह उपर ऐसे प्लेस उपर प्लेस होएगी इसके यहाँ पर स्कुरू जो है वो इस स्कुरू के अंदर जाएगा स्कुरू दिखाना सुपिदार कौन से लगने है सब में सेम स्कुरू ही लग रहा है यही सब में वही सेम स्कुरू लग रहा है जो पहले लगा गया है यह इस से टाइट होएगा आपका करेंगे इसमें पूरा पैनल बना हुआ है दिखाव इस स्कुरू अंदर की साइड लगेंगे नीचे की साइड से स्कुरू लगेंगे लगा उसके साथ यहां पर आप देख रहे हैं एक दम एक्जाक स्कुरू की उस तरीके से लगेंगे ताकि जाक वो साइस उस तरीके से आजाए बहुत ही अच्छी तरह चार-पांच अनेश को लगाने के लगेंगे तो उस तरीके से वहां से स्लाइट पकड़ी गई है और यहां पर स्कुरू लगाए जा रहे हैं कोई भी जोड़ दिवस्ती का काम नहीं है बड़ी ही राम से करना है अगर कोई जोड़ दिवस्ती आप कर रहे हैं तो मतलब कोई आप सही तरीके से इंस्टॉल नहीं कर रहे हैं सब स्कुरूइंग पहले से ही सारी हो रखी हैं यह आपकी दूसरी स्लाइट भी इंस्टॉल हो गई अब स्टेर्स को इंस्टॉल करेंगे एक दम बीच में एक दम प्लेस करके बीच वरे लूप की स्कुरू के अंदर इसको डाल देंगे यह उपर से लगके नीचे स्कुरू ही माएगा यह वीडियो के लिए स्टू को पूरा टाइटन नहीं करे जा रहा जब फाइनल इंस्टॉलेशन होती है तब ढंक से टू स्टू टाइट किये जाएंगे अब हम रूफ को उपर प्लेस करेंगे चलो रूफ उठाओ सब पहले चोटे बार्स लगाते हैं चलो लगाओ इनका लगाने का क्लाम सिस्टम से लगते हैं अब इस चीज को हम लगाना सीखेंगे आप यह देखें कोई भी पार्ट होगा तो उसमें साइट में ऐसे रॉड लगी हुई है और इसमें क्लाम सिस्टम से आगे यह लगते हैं आप फोटो देखके उसका जो क्याटलोग की फोटो देखके कौन सा पार्ट कैसे लगना है वह फोटो से आपको पता चलेगा वैसे वहां लगाने हम भी क्याटलोग देखके ही लगा रहे हैं उसको